हलो स्टुडेंट आज हम क्लास एट का जो 3.3 एक्ससाइज हमारे चल रही थी उसमें कोस्ट नमबर 5 तक हम कर चुके थे अब नेक्स्ट वीडियो में जो अभी जो वीडियो आपका आप देख रहे हैं इसमें आपको कोस्ट नमबर 6 से ले करके इस एक्ससाइज को हम कंप्ली वीडियो भी देख लें और प्लीज पहले उसको करें फिर उसके बाद आगया है तो आज हम करेंगे कोस्ट नमबर 6 से स्टार्ट करते हैं कोस्ट नमबर 6 में क्या लिखा हुआ है यह पैरलोग्राम पर बेस्ट एक्ससाइज है हमारी पूरी की पूरी दा एडजसेंट यह है पैलोग्राम की ऐलोग्राम चैनल के सब्सक्राइब यह एंगल A और D ले सकते हो, B और C ले सकते हो, C और D ले सकते हो, आपने दो साथ-साथ वाले एंगल लेने हैं, तो A, B, C, D is a parallelogram, is a parallelogram, in which, in which क्या है भई, एंगल A and एंगल B are equal, R, equal, दोनों क्या है, equal, given है, फिर कह रहा है कि सारे एंगल की measurement आपको find out करनी, तो मैंने बताया था, आपको जो adjacent एंगल होती है, उनका sum क्या होता है, बताइए, कितना होता है, बोलो भई मोनो, कितना होता है, 180 degree, जो adjacent एंगल होगे, उनका sum जो होगा, वो क्या होगा, 180 degree होगा, यानि, एंगल A, प्लस, एंगल B, is equal to, क्या होगा, बच्चे, 180 degree, यह ने, parallelogram, sum of adjacent angle, are always, 180 degree, ठीक है, बच्चे, तो यह दोनों हमें पता है, equal है, मैं इसको भी X कह देता हूँ, इसको भी X कह देता हूँ, तो कि दोनों की measurement equal है, तो इसको भी X कह दिया, इसको भी X कह दिया, क X is equal to, क्या है, 180 divided by 2, 2, 9, 0, 18, यानि की कितना आगया, बच्चे, 90 degree, यानि यह भी आपका 90 degree आगया, यह भी 90 degree आगया, बाकी कितने कितने क्या होगे, बता भई, बोलो, टिंक कु बता भई, कितने कितने क्या होगे, ए जब वो 90 degree का है, तो C कितने का होगा, बोलो साबास, opposite angle equal होते हैं, very good, इसलिए, यह, यह, 90 degree का है, तो C क्या होगा, 90 degree का, B 90 का है, तो D क्या होगा, 90, चारों के चारों angle कितने के आगया, 90, 90 degree के आगया, चारों angle आपस में क्या होगे, एक्वल होगे, बस question आपका खतम हो गया, आपने लिख देना है, angle A is equal to, B is equal to, C is equal to, D is equal to 90 degree, अब next question में आ जाएंगे, question number 7 में, question number 7 में पढ़िए क्या कहरा है, question number 7 में, question number 7 में भी इसने parallelogram दी है, यह कहरा है कि, the adjacent figure, H O P E, H O P E, एक parallelogram है भई, H O P E, एक parallelogram है, इस तरीके से, H O P E, इस side को थोड़ा बढ़ाया हुआ है, फिर कह रहा है, find the angle measures X, Y and Z, state the property you use to find them, आपको X, Y, Z measure किये हुए, angle, यहां पे लिखा है X, और इसको इससे मिलाया गया है, यह diagonal जो है, जो है, join किया हुआ है, यह angle आपको दिया है, Z, यह आपका है 40 degree, यह आपका है 70 degree, ठीक है बच्चे, और यह आपका Y लिखा हुआ है, आपको X, Y, Z की value, X, Y, Z की value, find out करनी है, find out the value of X, Y, and Z, H O P E is a parallelogram, तो लिखेंगे question number 7 में, H O P E is a parallelogram, in which क्या है यह angle, लिख लो यह जो जो चीजे गीवन होती ही, वो सारी चीजे लिख लो पहले आप, तिर उसके बाद देखो कि find out क्या करना है, अब देखो, मैं आपको बताता हूँ, यह आपने swim लिखना है, यह 70 degree का, 70 degree का angle दिया हूँ, क्या यह angle बता सकते हूँ आप, बोलो भई, बोलो यह angle कितने degree का होगा, जब यह 70 degree का है, तो यह angle कितने degree का होगा, पता है किसी को, very good, 110 degree का, कैसे होगा, यह जो angle है, इसका नाम है P O H, इस वाले angle को मैंने कह दिया, angle P O H, प्लस में, P O, यहाँ पे क 70 degree लिख दिजिए, is equal to 180 degree, क्यों है इन दोनों का sum 180 degree, मैंने आपको बताया था, linear pair, जब एक ही line पे दो angle बनते हैं, straight line बनती है, इन दोनों का sum क्या होगा, एक straight line बन जाती है, तो बेटे, इसको हम बोलते है, linear pair, यह always 180 degree के होता है, तो यह 70 degree का है, तो यह कितने का आगया, angle P O H is equal to 180, तो यह उदर जाकर कि 180 में से 70 माइनस हो जाएगा, कितना मचेगा, 110, तो P O H यानि यह कितने का आगया, 110, अब आपको पता, opposite angle of parallelogram equal होते हैं, तो X is equal to क्या आगया, 110, we know, since opposite angle of parallelogram, चाहे इतना ही लिख दो आप, opposite angles of a parallelogram, हो पी नाम लिखना चाहों लिख सकते हैं, तो यह 110 का आगया, अब हम आगे चलते हैं, मैंने आपको बड़ा अच्छे से last video में बताया था कि alternate interior, interior alternate angle जो होते हैं, वो क्या होते हैं, जो ZD की save बनाते हैं, इस तरीके से, उल्टा, सीधा, ठीक है ना, किसी तरीके से, ठीक है, इसी तरीके से आपका जो है, जो ZD बनाते हैं, ZD की save उनको बोलते हैं, alternate interior angle, तो यहां पे देखो, ये वाला angle और ये वाला angle, क्योंकि ये parallelogram है, ये side parallel हैं दोनों, ये क्या हो जाएगी, इसको transversal line कह देंगे, दोनों ही interior angle होते हैं, दोनों ही अंदर के angle हते हैं, transversal line की, दोनों अलग-अलग side के होते हैं, देखो, य ये y और 40 दोनों क्या होगे, इक्वल होगे, तो y is equal to 40 degree, alternate interior angle, ठीक है बच्चे, alternate interior angle, तो आपका y की value भी आगी कितनी, ये 110, ये आगया 40 degree, अब ये 110, ये 40, अब ये निकलना है, अब देखो, ये triangle है, नीचे वाली, नीचे वाली triangle है, triangle के 2 angle का पता है, में 3 angle का sum कितना होता है, मनोज कितना होता है, 3 angle का sum triangle के, 180 degree, very good, क्योंकि इसको angle sum property कह सकते हो, आप इन 3 का sum क्या होगा, 180, तो 180 में से ये 2 माइनस हो जाएंगे, कितना बचेगा, 150 माइनस होगे, तो कितना बचेगा, 30 degree, इसको क्या कह सकते हो, आप, 30 degree, तो z की value के आगी, 30 degree आगी, वो आप find out करक तिन्नों का sum लिख करके, इस तरीके से आप जो है, ये questions कर सकते हैं, अब next question number 8 में आ जाते हैं, question number 8 में हम देखेंगे, क्या दिया हुआ, पढ़ेंगे question number 8 को बढ़ अच्छे से जान से, आपने बस समझना है, given क्या है, find out क्या करना है, बस ये 2 चीज जिसके समझ में आ गई आठी न, उसका कल्यान हो गया, उसका कल्यान हो गया समझो, जिसको 2 चीजें समझ में आ गई, given क्या है, और find out क्या करना है, कोई भी mathematics का question आपको करना है, तो आपको 2 चीजें समझनी है, पहली चीज क्या समझनी है, वाट इस given, given क्या है, second चीज आपने क्या समझनी है what is what we have to find out हमें क्या find out करना है तो दो चीज़ें आपको समझनी है तो आपको आराम से questions कर सकते हैं अगर ये चीज़ें ही समझनी आई आई आपको तो फिर आपको question नहीं कर पाएंगे तो जो 8th question है the following figure G UNS and R UNS are parallelogram find X and Y length are in centimeter length निकालनी है अब यहाँ पर तो बड़ा ही easy दिया हुआ है देखो पहले part ना मैं नहीं करवाँगा आपको पहले part में opposite sides जो है वो equal होती है आपको पता है parallelogram की तो opposite side को equal करना XYZ की value आजाएगी जो second part दिया हुआ है उसको दोनों opposite sides के pair जो है parallel है और दोनों के ही यह diagonals जो है एक point पे intersect कर रहे है ठीक है बच्चे इसका नाम है O और यहाँ पे है Y plus 7 यह वाला part यहाँ से यहाँ तक कितना Y plus 7 उसके बाद उपर वाला है 20 और यह वाला है X plus Y और यह 16 X plus Y और इदर वाला 16 तो यह आपको given है आपको X और Y की value find out करनी है यह second part है question number 8 का first part मैंने छोड़ दिया आपको आप स्वेम करेंगे उसको फिर भी कोई problem आएगी तो मुझे बताएंगे second part में बच्चे आपको diagonals पे part दिये हुए आपको पता है we know that क्या जानते हुआ हम जानते हैं कि जो diagonal के parallelogram के जो sorry parallelogram के जो diagonals होते हैं वो एक point पे bisect करते हैं एक दूसरे को पता है न सभी को we know that the diagonals of a parallelogram diagonals of a parallelogram are bisects each other पता है न बच्चे सभी को सभी को पता है न very good तो हमें पता है कि ये वाला part इसके equal होगा ये वाला part इसके equal होगा तो करते हैं y plus 7 is equal to कितना आगे बच्चे y plus 100 y plus 7 is equal to 20 अभी ये linear equation in one variable में आ गई जो कि आप कर चुके हो तो 7 को उदर ले जाओ y की value मिकालनी है y की value कितनी आगी 13 अब उसके बाद जो दूसरा है ये वाला part इसके equal होगा यानि x plus y is equal to कितना होगा 16 अब y की value हमें पता है 13 है x plus 13 is equal to 16 x is equal to कितना आगा 13 उदर जाएगा minus का 3 और ये centimeter में लेनी है क्योंकि उसने पहले ही question में बोला हुआ है कि ये centimeter में आपने measure घर नहीं तो बड़ा ही easy अब आपके लिए बिल्कुल ये हल्वा लग रहा होगा हल्वा जैसे मीठा हल्वा आप खाते हो ना घर में खाते हो ना सारे वैसा ही हो गया ये तो इस तरीके से आप करेंगे साथ साथ पढ़ते जाएंगे तो आपके लिए ये एक दम हल्वा हो जाएगा बच्चे तो अब हम करेंगे आगे questions इसी का जो है चलते हैं question number 9 में question number 9 देखते हैं बच्चे इन दा अबोव फिगर बहुत आर आई एसके और सी एल यूई आर पैललोग्राम find the value of X दो पैललोग्राम दिरखी साथ ही जोइंट है दोनों की दोनों ठीक है बच्चे दो पैललोग्राम है यह है यहाँ पर ऐसे ठीक है बच्चे और यह है आपका इस तरीके से ऐसे ठीक है तो यहाँ पर X मार्क किया हुआ है उसके बाद यह लिखा हुआ है R-I-S-K R-I-S-K यह पैललोग्राम है R-I-S-K और दूसरी जो पैललोग्राम है वो है L-U-E यह एक पैललोग्राम है दो पैललोग्राम दी वही है यहाँ पर मार्क किया हुआ है 120 डिग्री यहाँ पर मार्क किया हुआ है 70 डिग्री यहाँ लखना यह पोजिट एंगल सेन पैललोग्राम के नहीं है दोनों जो है अलग-अलग parallelogram के हैं भई यहां पे यह intersect कर रहे है ओ पे, यह ओ पे diagonal intersect नहीं कर रहे है दोनो parallelogram की sides intersect कर रहे हैं, यह कर रहा है in the above figure both risk and clue RISK and CLUE clue R parallelogram find the value of X, दोनों आपको क्या करना है, X की value find out करनी है, तो कैसे करेंगे थोड़ा सा, सोचिये, दिमाग लगाईए इसमें हम किस तरीके से कर सकते हैं बताओ, सोचो थोड़ा सा, सारे बच्चे थोड़ा सा दिमाग लगाओ, की कैसे वीडियो को pause कर लो चाहे, आप कैसे कर सकते हैं, सोचिये लगाओ, दिमाग लगाओ सावास वेरी गुड सारे बच्चे दिमाग लगाएंगे बड़ा ही आसान है मुझे लगता है सब को समझ आ गया होगा नहीं आया है तो कोई बात नहीं अब हम समझा देंगे हम किसलिए हैं यहां पर तो देखेंगे हम सम बच्चे मैं आपको फिगर में ही समझाता हूँ जय जय अच्छा रहेगा यहां लिखके बताओ यह एक चीड़ में ही समझा नहीं तो आप चीजे लिख लिख लेना यह वाला अंगल कितनी डिकरी और सम क्या होगा वाई दोनों क्या हैं दूसरे के दोनों एक दूसरे के पडोसी हैं और दोनों जो पडोसी होते हैं उनका जोड, उनका सम, उनका टोटल कितना होता है 180 डिग्री तो हमें पता है इसका और इसका सम कितना होगा इसको हम भूल जाते हैं एक बार इसको हम भूल जाते हैं सिरफ इसको देखते हैं आ रहा ही एसके रिस्क जो पहलोग्राम है तो यह दोनों अड़ेसेंट एंगल हैं तो पूरा नाम लिख सकते हो या ऐसे भी लिख सकते हो तो हमें पता है सम ओफ अड़ेसेंट एंगल सम ओफ अड़ेसेंट एंगल्स ऑफ या पैलोग्राम आर क्या होंगे बच्चे वान एटी डिगरी आर ओल्वेज वानेटी डिगरी हम जानते हैं यह बात तो यह कितना है यह 120 है हमें स आजाएगा कितने डिग्री का बच्चे स आजाएगा इसको बूल जाते हैं अब हम देखते हैं 70 degree है इसका opposite angle यह वाला opposite अंगल भाई क्या होते हैं जो पैलोग्राम होती है उसकी opposite angle क्या होते है equal होते हैं हमें पता है very good आपको भी पता लग गया तो angle L is equal to angle E तो यह कितने का होगे 70 degree के आप लिखना चाहो लिख दो ओपोजिट एंगल्स ओफ पैरलोग्राम ठीक है बच्चे यह 70 का है तो यह भी कितने का होगे बाई 70 डिगरी का अब इसको भी मैं एक बार यह सम्झाने के लिए मैंने इसको इरेज किया था यह वाला 60 डिगरी का है यह वाला 70 का अब यह जो ट्राइंगल बन गी इन ट्राइंगल इन ट्राइंगल इन ट्राइंगल इ ओ एस यह जो छोटी सी ट्राइंगल बन गी यह वाला एंगल 70 का है यह वाला 60 का है तो तीसरा कितने का होगा हमें पता है कि कोई भी ट्राइंगल है उसके सारे एंगल का सम कितना होता है 180 डिगरी 180 डिगरी तो हम बच्चे क्या करेंगे इस ट्राइंगल में और दो हमें पता है 70 और 60 के है तो x आ जाएगा हमारा 180 में से माइनस कर दीजिए तो हम लिख देंगे 70 degree plus 60 degree plus x is equal to क्या होगा 180 degree लिखना चाहो तो angle some property लिख सकते होगा तो x is equal to कितना आगया 180 में से 70 plus 60 कितना होगा 130 minus हो जाएगा उधर जाकरके तो कितना बचेगा 50 degree यह आपका क्या आगया x की value आगी तो इस तरीके से हमने find out करना है x की value बड़ा आसान question था आपको I think समझ में आगया होगा सबको समझ में आगया ना आगया सबको समझ में very good बहुत अच्छे बच्चे हैं बई सारे बच्चे बहुत अच्छे हैं इतने अच्छे बच्चे कहीं नहीं मिलेंगे वो अपने भाई सा्थियों के पास share कर दो अब तुमें थोड़ीना अधिकार आ के लिए पढ़ने का सबको समांता का अधिकार है सबको पढ़ने का अधिकार है तो right to education act पढ़ा है शब ने सुना है न तो सबको पढ़ने का अधिकार है सब के पास बेज़ दो इसको पूरा पूरे देश में फ़ला दो उक्रांती की तरह ताकि सारे बच्चे घर बैटके अराम से पढ़ते रहें और लोकडाउन का पालन होता रहें तो आपने सबने इसको शेयर कर देना है वीडियो को बहुत अच्छे बच्चे कॉस्टन नमबर एप सब्सक्रांती है वो ट्रैपीजियम है आपको बताना है कि जो एक फिगर दे रखी है के ल में यह दिए बच्चे इस तरीके से की ल मन इसके अंदर जो मार्क किया हुआ है यह वाला 80ड़ यह और यह वाला हंडड़ डिगरी है आपको बताना है कि कैसे यह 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 क्या होता है पहले आप इसको समझे स्टेस करें क्या होता है बच्चे ट्रैपीजियाम है इस एड़ इन विच फेयर औफ पोजिट शाइप इस इक वर इस पेल नहीं इस पेलर पेर आफ फोजच शायद इस पालन कोई भी कोई भी पाधि लेटल जिसके अंदर एक पियर आप पेर पेरलल हो इनके पेरल करेंज हो तो उसको हम लॉए यह लहां यह सब सकोल है तो मोखलंए और पलाजन का है ? अब देखो भाई यह वाला angle 80 degree का है angle L, जो है, वो 80 degree है angle M, जो है, वो कितना है 100 degree है, अगर मैं दोनों को जोड़ दूँँ, तो वो कितने degree के हैं, भाई, 180 degree के अगर दोनों को मैं sum कर दूँ 80 plus 100, तो वो कितना हो गया, 180 degree, देखो मैंने बताया था, भाई, कि कोई भी जो parallelogram होती है parallelogram, parallelogram की में बात कर रहा था, या मैं ऐसे बताता हूँ, दो parallel side है ये ठीक है बच्चे, और ये जो है A के transversal line है ये क्या है कि transversal line तो जब ये transversal line है, तो ये A की side के, ये interior angle है A की side के दोनों angle है, interior भी छोड़ो, गोली मारो क्योंकि उदर लाइन नहीं है इसलिए एक्स्टीर भी हो सकता है एक ही साइड के दोनों एंगल है इन दोनों का सम ओलवेज 180 डिगरी होता है यह वही प्रोपर्टी लगती है पहलो ग्राम में क्योंकि पहलो ग्राम की जब ये और ये पहलो ग्राम हैं इन दोनों का सम ओल यह सवर्ञाँ अधा है भी यह साइड यह साइड और यह साइड पैलल है इन दोनों वह पैलुम नहीं है इसमें केवल एंगल दिये हुए है तो देखो इसका सम और इसका सम इन दोनों का सम कितना है बच्चे 180 डिगरी जब इन दोनों का सम 180 डिगरी है तो यह वाली लाइन और यह वाली लाइन दोनों आपस में पैरलल होंगी बच्चे क्या होता है जब इन दोनों का सम 180 ड आई है तो भीवी तो एक आई आई बात तो एक ही है तो जब इन दुनों का सम 180 डिग्री है कब जब यह दोनों लाईने पैरलल है अगर इन दोनों का सम 180 है तो फिर यह पैरलल हो जाएंगी यह नि ऑपोजिट भी होगा तो यह बहुत जो हैं तक्र ग्राइम और supplementary angle ऐसे लिख सकते हो L and M angles L and M are supplementary है supplementary है इन दोनों का sum 180 degree है इसलिए ये supplementary है और जब ये दोनों supplementary है तो ये side और ये side दोनों के हैं अपस में parallel है so KL parallel NM KL KL parallel का ये sign होता है पता है न सभी को NM ठीक है बच्चे तो ये दोनों लाइन क्या होगी अपस में parallel होगी अगर यहाँ पर 80 है अगर ये वाला 100 होता न ये दोनों का sum 180 होता तो फिर ये दोनों लाइने parallel हो जाती अब केवल वही एंगल 100 का है तो ध्यान लगना है जब इसका मतलब क्या होगी ये line और ये line दोनों parallel है बस और कोई parallel नहीं है ध्यान लगना और जब पेर ओफ उपोजिट साइड पेरलल हो किसी quadrilेटल का एक पेर पेरलल हो तो उसको हम क्या बोलते हैं पेर पेरलल में तो इस है trapezium ये क्या है बच्चे trapezium है some lump है some lump होते हिंदी में इसको तो ये आपका पुरू हो गया अब इसी का जो है एक question और बचा हुआ है question number 11 इसको हम देख लेते हैं 11-12 भी है इसमें तो ये देखते हैं हम बारी-बारी से क्या है इन question में ऐसा जो आपको दिक्कत आ रही है किसी को मुझे लगता है अभी तक कोई problem नहीं होगी अगर कोई problem आ रही है तो वीडियो को दोबारा से देख लो भाई बैक करके दोबारा से देख लो फिर भी problem आती है तो comment box में comment करो find measurement angle C in the figure if AB parallel DC AB और DC parallel है यह दिया हुआ है यानि जब दो side यानि pair of opposite side parallel है ABCD का जब इस figure में क्या है in the given figure इस given figure में क्या है भाई यह कह रहा है AB parallel DC यानि यह और यह parallel है दोनों जब यह दोनों parallel है तो यह trapegem तो बनी गई आपका यह angle 120 degree दिया हुआ है आपको यह find out करना है तो बच्चे जब यह दोनों क्या है यह दोनों parallel है यह आपकी क्या होगी transversal line हो गई इस transversal line के एक ही side के angles का sum 180 degree होता है मतलब वो दोनों supplementary होते है यानि angle B plus C is equal to क्या होगा 180 degree तो यह इनको आप supplementary angle कह सकते हैं तो यह कितने का आगया बच्चे एंगल C आपका यह B 120 दर जाके माइनस का हो जाएगा मैं direct ही लिख देता हूँ यह कितने का आगया C का तो measurement निकालनी थी angle C की वो कितनी आगई 60 degree अब लास्ट कोशन है फाइंड दा मेजर ओफ एंगल P एंड S इफ PQ पैलल RQ पी सोरी SP पैलल RQ इफ यू फाइंड मेजरमेंट एंगल R इस देर मोर देन बन मेंटर तो फाइंड बस आपने यह खुद ही करना है बाई बड़ा आसान है कोशन आप Swem इसको जब इतनी चीज애 अमने कुछ झोड़ाหी नहीं है इस चेप्टर में तो कुछ तो आप Swem भी करेंगे करेंगे तो इस कोस्ट को लास्ट कोस्ट को आप خود करेंगे इसके बाद भी अगर कोई प्रोब्लम आती है तो आप मेरे से पूछेंगे बिना हैजिटिशन के आप मुझे वाट्सप पे मैसेज भी कर सकते हैं और आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके भी बता सकते हैं ताकि मैं आपको इसका सोलुशन जो है बता सकूँ तो बच्चे आपने वीडियो को बड़ा ध्यान से देखा और जिन बच्चों ने अभी भी कोई दिक्कत है एक बार दोबारा इसको शुरू से देख लो ताकि आपकी चीजें कॉंसेट आपका क्लियर हो जाए फिर भी कोई डाउट है तो आप मेरे से पूछ सकते हो इसके बाद वीडियो को आप लाइक करना ना भूले हैं बड़ी कंजूसी कर रहे हैं बच्चे लाइक करने में आप लोग इतने सारे बच्चे देख रहे हो और फिर भी जो है लाइक उसके बहुत कम आते हैं तो आप बच्चे लाइक्स कर दो जिनोंने यूटूब चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब जुरूर कर दो आपके फाइदे की चीज़े आपके काम आएगी यह चीज़े और बैल आइकन को दबा दें तो आज के लिए इतना ही अब नेक्स एक्सरसाइज के साथ तब तक के लिए गुडबाई अब नाइस टू थैंक यू